कि इन वांपको आपको watt कर दोंबने हों दोस्तों आगर वोटसब पर किसी को भूडो करके रखा है तो आप इसको कैसे अनूबड कर सकते और इसके एगर आपके फून से भी नंबर डिलिट हो गया तो भी आपको अनूब्लोक कर सकते हो उसको तो दोस्तों वो किस तरीके से करोगे आज के वीडियो में यही कुछ आपको explain करवाने हो दोस्तों मेरे नाम है Lucky और आप हमारे चैनल देख रहे हैं लस्तेक तो उसको subscribe और बेल आइकन को press कर दीजिएगा जी यहां दोस्तों आपको सबसे पहले यहां पर WhatsApp को ऑपन हो जाना है जैसे इस त्रीके से आप वोडसब को ओपन करते हो दोस्तों तो अब आपके सामने यहां पर काफी सारी settings देखने को मिल जाएगी तो दोस्तों यहां पर आपको simply करना क्या है कि दोस्तों आपको यह 3 dots का icon दिखाई दे रहा है इस पर चले जाना है जैसे इस पर आप click करोगे तो guys यहां पर आपको एक option सो होगा settings का इस settings वाले option पर आप जैसे click करोगे तो दोस्तों अब आपको simply थोड़ा से उपर की और scroll कर लेना है और आपको यहाँ पर आपको एक option दिया होगा privacy यह वाला जो privacy का option है इस पर चले जाएंगे फिर दोस्तों इस पर जाने के बाद आपको simply उपर की और scroll करना है scroll down करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक option सो होगा दोस्तों यह जोगी blog contact तो इस पर आपको simply कर लेना है click इस तरीके से click करोगे तो अब दोस्तों आपके mobile में जो नाम से बिना नाम से save हुए number यह आपने number ही नहीं है लेकिन आपने blog कर दिया है तो इनको आप unblock कैसे करोगे तो सबसे पहले दोस्तों आपको जिस number को unblock करना है यहाँ पर इसको unblock करना है तो इस तरीके से click करके रखना है थोड़ी देर के लिए फिर यहाँ से unblock contact पर कर देना जैसे यहाँ पर आपको एक option देखने को मिल जाएगा दोस्तों तो इस option पर आप जैसे इस तरीके से click करोगे तो यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा जो होगा unblock तो इस तरीके से आप किसी भी person को आपके पास number नहीं हो तो भी unblock कर सकता है दोस्तों यह आपको वीडियो कैसे लगा लाइक से कोमेंट ज़रूर करें तो मिलतेख से नेक्स्ट वीडियो के लिए